दोस्तों, आज इस वीडियो को आप लाइक करेंगे कि या फिर आप सब्सक्राइब करेंगे मेरे चैनल को, ये मैं आज नहीं कहने वाला हूँ। लेकिन हाँ, मैं इतना कहूँगा कि हर व्यक्ति से जो ये वीडियो देख रहे हैं उन सभी से रिक्वेस्ट है, प्लीज़ इस वीडियो को जो है आपके फ्रेंड्स, फैमिली और जो भी रिश्तेदार हैं उनके मोबाइल पे ये शेयर करिए, हो सके ग्रुप में शेयर करिए, क्योंकि एक शेयर से उनके किसी का, आपका जो भी फ्रेंड्स फैमिली है उनका जान बच सकता है। क्योंकि इस वीडियो में मैं जो इन्फॉर्मेशन देने वाला हूँ विथ प्रूफ, जिससे आप भी समझ सकते हो क्यों ये मैं शेयर करने के लिए बता रहा हूँ। सो दोस्तों, मैं हूँ हसन, आप देख रहे हैं you need to know. चलिए बात करते हैं मेन टॉपिक के ऊपर। दोस्तों, हम सभी को पता है गूगल प्ले स्टोर में ऐसे बहुत सारे ऑनलाइन एप्लीकेशन है जो कि आपको बिना सिविल का ही, बिना डॉक्यूमेंट्स का ही आपको onlineloan प्रोवाइड कर देते हैं, एक हज़ार पाँच सौ से लेके दस हज़ार, पंद्रह हज़ार, बीस हज़ार तक। लेकिन ये जो एप्लीकेशन है इन लोगों का सबसे बड़ा ड्रॉबैक होता है ये ये लोग जो है इलीगल तरीके से आपसे जो है पैसा वसूल करते हैं और आपको ब्लैकमेल, harrasment ये सारे के सारे कुछ करते हैं। ये लोग ना तो आरबीआई के साथ रजिस्टर है, ना तो इनका कोई बैंक या एनबीएफसी से रजिस्टर है। सो दोस्तों, ये सारे एप्लीकेशन करता क्या है कि अगर जब भी आप पेमेंट देने से थोड़ा लेट कर देते हो ना, तो आपका पर्सनल डिटेल्स तो है ही है, साथ ही साथ आपका जो कॉन्टैक्ट लिस्ट में जो नंबर है वो ये लोग हैक करके उस कॉन्टैक्ट लिस्ट में व्हाट्सअप करते हैं कि ये आप, ये बंदे ने लोन लिया है, पैसा खा के बैठा है, हमारा पैसा नहीं दे रहा है। मतलब सिंपली आपके फ्रेंड्स फैमिली को आपका लोन का इन्फॉर्मेशन जो है देता है, प्लस उनको भी कॉल करके हैरेस करते हैं, मैसेज करके हैरेस करते हैं। तो यहाँ तक तो जो है दोस्तों कॉमन है, ये सब कुछ को सबको पता है। लेकिन क्या होगा अगर आपका पर्सनल कोई प्राइवेट फ़ोटो है आपके मोबाइल गैलरी में, हो सकता है आपकी वाइफ के साथ, हो सकता है आपके गर्लफ्रेंड के साथ, हो सकता है आपका खुद का पर्सनल कोई फ़ोटो है और वो फ़ोटो इन लोगों के हाथ लग जाए और ये लोग आपको उसी चीज़ के लिए ब्लैकमेल करें कि भाई तुम पैसा नहीं दोगे, तुम्हारा जो पर्सनल फ़ोटो है हम सोशल मीडिया पे अपलोड कर देंगे, या फिर आपके दोस्त को या फिर आपके कलीग को भेज देंगे, या फिर आपके वाइफ को भेज देंगे। सो इस तरीके से अगर कोई harrasment करेगा तो वो इंसान क्या कर सकते हो, सोचिए। सो दोस्तों, आपको इसको बताने के लिए, इसका प्रूफ दिखाने के लिए मैं आपको यहाँ पे हिंदुस्तान टाइम्स का एक आर्टिकल यहाँ पे आपको शेयर करना चाहूँगा। दोस्तों, ये हाल ही में दो दिन पहले की घटना है। मुंबई में अड़तीस साल का एक युवक ने कथित तौर पे अपना जान दे दिया है, सुसाइड कर लिया है। इसके चलते कि इनका जो फ़ोन है, इनका फ़ोन का जो गैलरी है, वहाँ से फ़ोटो कुछ लोन एप्लीकेशन ने इसका लिया है और उसको फ़ोटोशॉप में हैक करके बना के, मतलब एडिट करके न्यूड फ़ोटो बना के इनके जो भी फैमिली मेम्बर है, ऑफिस कलीग्स है, इनको भेज रहा था। मतलब harrasment के चक्कर में इन्होंने जो है अपना जान दे दिया है। तो अभी तक आप समझ चुके होंगे कि ये जो है ये भी ये लोग कर सकते हैं। मतलब ये जो एप्लीकेशन है यहाँ से अगर आप लोन लेते हो तो आपका ना केवल कॉन्टैक्ट लिस्ट, आपको गैलरी से भी ये लोग फ़ोटो हैक कर सकते हैं और चाहे ये लोग इस तरीके से गलत तरीके से इस्तेमाल कर सकते हैं। सो आपको अभी तो ये पता चल चुका होगा। अब सवाल आता है कि इन लोगों से बचना कैसा है। देखिए दोस्तों, बचने का सबसे अच्छा तरीका है इन सारे एप्लीकेशन से आप लोन लो ही मत। और अगर आपको बहुत ज़रूरत पड़े तो आरबीआई रजिस्टर बहुत सारे एप्लीकेशन है और जो कि ऑफिशियल बैंक का भी कुछ एप्लीकेशन है प्ले स्टोर में मिल जाएगा, आप वहाँ से जाकर लोन अप्लाई कर सकते हो। हो सकता है आपको डॉक्यूमेंटेशन वगैरह ज़्यादा ज़रूरत पड़े, रेट ऑफ इंटरेस्ट जो है कम होता है इन लोगों का, लेकिन डॉक्यूमेंटेशन की ज़रूरत पड़े। लेकिन यहाँ से आपको जो है ऐसा कोई harrasment नहीं होता है क्योंकि ये लोग आरबीआई के अंदर होता है। मैक्सिमम आपको हो सकता है आपको कॉल आएगा, कलेक्शन कॉल अगर लेट होता है या फिर लेट पेमेंट चार्जेस भरना पड़ेगा, सिबिल ख़राब होगा, इतना सब हो सकता है। लेकिन ये आपके गैलरी से फ़ोटो लेके दूसरे को व्हाट्सअप नहीं करेगा।